नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप CTET UPPER PRIMARY के हिंदी पेडागॉजी सीरीज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। UPPER PRIMARY यानी PAPER-2 Hindi pedagogy series की ये प्रमुख दूसरी वीडियो है। अगर आप UPPER PRIMARY के सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी के अलावा प्राइमरी स्तर के सभी सब्जेक्ट्स के पेडागॉजी के साथ साथ CTET PREVIOUS YEAR PRIMARY और UPPER PRIMARY सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सोल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपीटेट और सुपर टेट के बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, सामग्रियों में शिक्षा शास्त्र को अंतर्निहित करना क्या है। ध्यान से समझिएगा, सामग्री यानी कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल की बात की गई है और शिक्षा शास्त्र यानी कि पेडागॉजी की बात की गई है। पेडागॉजी हमें क्या बताता है? एज ए टीचर पेडागॉजी हमें यह बताता है कि बच्चों को पढ़ाना कैसे है, ठीक है, किस विधि के माध्यम से पढ़ाना है, शिक्षण विधि क्या होनी चाहिए, बच्चों के अप्रोप्रिएट, अ, क्या विधि हो सकती है, ये सब कुछ हमको शिक्षा शास्त्र बताता है। यानी कि शिक्षा शास्त्र में सामग्री को अंतर्निहित करना, यानी कि किस प्रकार से हम लोग टीएलएम का यूज कर सकते हैं, अ, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स, सामग्रियों का उपयोग किस प्रकार से कर सकते हैं बच्चे को आसान भाषा में चीज़ों को, कॉन्सेप्ट को बताने के संदर्भ में। यानी कि जो हम ऐसी एक विधि की निजात करें एज ए टीचर, ऐसी विधि हम अपनाएँ जिसमें सामग्रियों का इस्तेमाल हो और वो बच्चे आसानी से समझने में सक्षम हो। इसके संदर्भ में हमसे प्रश्न पूछा जा रहा है, तो ये क्या है, तो ये क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर 4, सामग्रियों की शिक्षा शास्त्रीय समझ, यानी कि एज ए टीचर मुझे कम से कम ये पता है कि बच्चों को पढ़ाना कैसे है और किस प्रकार से सामग्री का यूज करना है। ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक शिक्षिका प्रतिदिन निम्नलिखित गतिविधियां आयोजित करती हैं। एक टीचर के द्वारा एक एक्टिविटी डेली कराया जाता है, कौन सा है वो एक्टिविटी, एक बार जल्दी से पढ़ लेते हैं। कक्षा को 5 के समूह में बांट करके उन्हें समूहों में बातचीत करने के लिए दिन प्रतिदिन के विषय देती है। दिन प्रतिदिन का विषय यानी कि बच्चों के परिवेश से जुड़ा हुआ टॉपिक उनको दिया जा रहा है बातचीत करने के संदर्भ में। आगे पढ़िए, बाद में प्रत्येक समूह से एक एक विद्यार्थी को लेती है और उन्हें पूरी कक्षा के सामने एक समूह के रूप में बातचीत करने के लिए कहती है। ध्यान से समझिएगा, मान लीजिए कक्षा में 50 बच्चे हैं तो 5-5 का ग्रुप बच्चों को बांट दिया गया है, यानी कि टोटल ग्रुप की संख्या कितनी हो जाएगी, 10 हो जाएगी। टोटल ग्रुप कितने बनेंगे, 10 बनेंगे। अब प्रत्येक बच्चे को अपने, अ, पाँच-पाँच के ग्रुप में बात करने के बाद उसने जो शिक्षिका थी उन्होंने क्या किया कि जो 10 ग्रुप थे, दसों ग्रुप में से एक एक बच्चे को उठा लिया, यानी कि टोटल अब एक नया ग्रुप बनेगा जिसमें बच्चों की संख्या 10 हो जाएगी, ठीक है। अ, विद्यार्थियों को लेती है और उन्हें पूरी कक्षा के सामने समूह, समूह के रूप में बातचीत करने के लिए कहती है। अब ये जो 10 बच्चे हैं वो आपस में ग्रुप में बात कर रहे हैं पूरी कक्षा के सामने, ठीक है। तो हमसे ये पूछा जा रहा है कि वह किसे बढ़ावा देने का प्रयास कर रही है। तो देखिए यहाँ पर बातचीत को बढ़ावा दिया जा रहा है और टॉपिक क्या है, बच्चे के दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ उसके दिन प्रतिदिन का विषय है। तो जब हम लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे होते हैं तो हमारे जो, अ, कम्युनिकेशन स्किल होता है उसमें बढ़ोतरी होती है और उसको बढ़ावा देने का प्रयास टीचर के द्वारा किया जा रहा है। और जो हम लोग बातचीत करते हैं एक दूसरे में, इंटरेक्शन में जिस शब्दावली का, जिस भाषा का प्रयोग करते हैं, वो काफ़ी हद तक, अ, औपचारिक नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जब हम लोग दोस्तों के बीच बात करते हैं तो कुछ ऐसे शब्दों का भी प्रयोग कर रहे होते हैं जो कि हमारे औपचारिक भाषा के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूं कि किताबी जो भाषा होती है, किताब में जिस भाषा का प्रयोग किया गया जाता है उसके जो शब्दावली होते हैं वो पूरी तरीके से औपचारिक होते हैं, उसमें कहीं भी इस प्रकार के शब्द नहीं होंगे जो अनौपचारिक तरीके से हम दोस्तों के बीच या फिर अपने अध्यापक से या फिर कभी कभी अपने घर में बातचीत के माध्यम से या फिर अध्यापक से भी कभी कभार हम लोग यूज कर लेते हैं अनौपचारिक तरीके से भाषा का प्रयोग। लेकिन किताब की जो भाषा होती है वो औपचारिक होती है पूरी तरीके से। तो जो किताब की भाषा होती है उसे हम लोग सी ए एल पी बोलते हैं, यानी कि कॉग्निटिव एकेडमिक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी, यानी संज्ञानात्मक रूप से उच्च भाषाई निपुणता। यानी किताब की भाषा ऐसी होगी जो कि एक तरीके से संज्ञानात्मक तौर पर उच्च भाषा निपुणता को, को के कौशल को प्रदर्शित कर रही होगी। लेकिन जब हम लोग एक दूसरे से बातचीत करते हैं तो कुछ अनौपचारिक शब्दों का भी प्रयोग कर लेते हैं, जिसे हम लोग बी आई सी एस बोलते हैं, यानी बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल। यानी कि एक दूसरे से बातचीत करने के दौरान जो हमारे अंदर संप्रेषणात्मक जो कम्युनिकेशन स्किल डेवलप होती है वो बी आई सी एस होता है। और किताब में जो भाषा का प्रयोग किया गया जाता है उसे सी ए एल पी बोलते हैं। और किताब की जो भाषा होती है वो काफ़ी हद तक औपचारिक होती है, और जो हम लोग कम्युनिकेट करने के लिए भाषा का प्रयोग कर रहे होते हैं उसमें अनौपचारिक शब्दों का प्रयोग करने की वजह से अनौपचारिक तरीके से इसे एक तरीके से इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल बोला जाता है। विकल्प नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा, क्योंकि बच्चे आपस में बात कर रहे हैं जिसमें अनौपचारिक शब्दों का भी प्रयोग हो सकता है, इस वजह से ये बी आई सी एस होगा। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थियों की प्रगति की मॉनिटरिंग और सुधार के लिए तैयार किए गए आकलन हैं। यानी कि कौन सा चारों विकल्पों में से ऐसा आकलन है जो बच्चे की प्रोग्रेस को मॉनिटर कर रहा है, साथ ही साथ उसमें सुधार के लिए भी तैयारी तैयार कर रहा है। ठीक है, चलिए यहाँ पर देख सकते हैं आप, पहला दिया गया शिक्षार्थियों का आकलन। यहाँ पर जितने भी आकलन के प्रकार बताए गए हैं, चाहे अधिगम के लिए आकलन, अधिगम का आकलन, अधिगम के रूप में आकलन, सब शिक्षार्थियों का ही आकलन है। यानी कि ये ब्रॉड सेंस में है, लेकिन हमसे प्रश्न थोड़ा स्पेसिफिक पूछा गया है। स्पेसिफिक क्यों पूछा गया है? क्योंकि यहाँ पर देखिए बच्चों की मॉनिटरिंग तो करनी ही करनी है, साथ ही उसमें सुधार भी करना है। तो ये केवल शिक्षार्थियों के आकलन ब्रॉड सेंस के अंतर्गत थोड़ा स्पेसिफिक होना पड़ेगा, इस वजह से ये वाला उत्तर हमारा नहीं होगा, पहला विकल्प गलत हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए सुधार कैसे संभव होगा, जब हम लोग रचनात्मक आकलन कर रहे होंगे, यानी कि एक कॉन्सेप्ट पढ़ाने के बाद से या फिर एक चैप्टर पढ़ाने के बाद से बच्चों को आ रही समस्याओं को जानने के लिए आकलन अगर करते हैं हम लोग, तो इसे हम लोग कहते हैं अधिगम के लिए आकलन। क्योंकि अगर बच्चे को कुछ समस्या आ रही है तो उस समस्या को सुधारने के लिए फिर से उसका एक तरीके से बच्चे को फिर से कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाता है और उसको आ रही समस्याओं को दूर करके उसकी मॉनिटरिंग के माध्यम से फिर से उसके अधिगम प्रक्रिया में सुधार किया जाता है। तो ये कैसे संभव है? जब हम लोग अधिगम के लिए आकलन करें कि यानी कि अभी अधिगम संपूर्ण रूप से हुआ नहीं है, बच्चे को सिखाने के लिए उस सिखाने के दौरान आ रही समस्याओं को जानने के लिए हम लोग आकलन कर रहे हैं, तो इसे हम लोग अधिगम के लिए आकलन कहते हैं। तो यही इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा, क्योंकि इसमें सुधार की गुंजाइश है। बाकी के दो विकल्प में एक बार बात कर लेते हैं। कहा जा रहा है अधिगम का आकलन। अधिगम का आकलन का मतलब क्या होता है कि अधिगम हो चुका है, जो आपकी समेटिव असेसमेंट होता है, जो आपका योगात्मक मूल्यांकन होता है, जो सत्र के फाइनल हो जाने के बाद से जो आपकी वार्षिक परीक्षा या फिर फाइनल परीक्षा हो रही होती है, उसके बाद सुधार की गुंजाइश नहीं है। सुधार कहने का मतलब कि एक कॉन्सेप्ट आपने नहीं सीखा तो उसके बाद आपको नहीं सिखाया जाएगा, वो तो आपको सीधे अब अगली कक्षा में प्रमोट करने के लिए कि आप कितना योग्यता रखते हैं या नहीं रखते हैं उसके बारे में वो फाइनल परीक्षा है। तो उसमें अगर कोई कॉन्सेप्ट आपने नहीं सीखा था तो अब दोबारा आपको नहीं सिखाया जाएगा, ठीक है, यानी उसमें सुधार की गुंजाइश नहीं है, इस वजह से ये उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, अधिगम के रूप में आकलन। अधिगम के रूप में आकलन क्या होता है, यानी कि बच्चे का खुद का आकलन। जैसे कि मान लीजिए बच्चा खुद से कोई किताब पढ़ रहा है, ठीक है, जैसे कि एनसीईआरटी के बुक पढ़ रहा है, तो यहाँ पर एक पैरा दो पैरा लिखा रहता है, उसके बाद से नीचे एक ब्रैकेट करके कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें बच्चा अपना खुद का मूल्यांकन कर सकता है कि जो ऊपर के दो पैरा उसने पढ़े हैं उस पर आधारित प्रश्नों का वो जवाब दे पा रहा है या नहीं, यानी इसे बोलते हैं अधिगम के रूप में आकलन, ठीक है। तो इसमें भी एक तरीके से देखिए हमसे प्रश्न शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान पूछा गया था, यानी कि एज ए टीचर हमसे प्रश्न पूछा जा रहा है, और ये जो आ, ये स्व आकलन होता है ये विद्यार्थी से जुड़ा हुआ है और प्रश्न टीचर से जुड़ा हुआ पूछा पूछा जा रहा है, तो विद्यार्थी और टीचर का विरोधाभास होने की वजह से ये वाला उत्तर नहीं होगा, क्योंकि जब जाहिर सी बात है टीचर से रिलेटेड प्रश्न पूछा जा रहा है तो टीचर से ही रिलेटेड उत्तर होना चाहिए। और चौथा जो है वो बच्चे के स्वयं से जुड़ा हुआ है, स्व आकलन से जुड़ा हुआ है, इस वजह से ये उत्तर नहीं हो सकता। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर टू देखिए, अधिगम के लिए आकलन, तो इसमें बच्चे के जो डायग्नोस्टिक टेस्ट होती है उसके बाद से उसको फिर से रेमेडियल टीचिंग दिया जा सकता है, उसके अधिगम सिखाने के लिए आकलन किया गया है जिसमें सुधार की गुंजाइश होगी। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 शास्त्रीय भाषा के अध्ययन को किसके रूप में अनुमोदित करता है। देखिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में थ्री लैंग्वेज कॉन्सेप्ट को लाया गया है। अभी हमारे देश भर में दो लैंग्वेज कॉन्सेप्ट जारी है, जिसके अंतर्गत एक तो बच्चे का मदर टंग, जैसे कि अगर आप यूपी से संबंधित हैं तो हिंदी आपकी मदर टंग हो सकती है, तो हिंदी बच्चे को पढ़ाया जाएगा। उसके अलावा एक आंग्ल भाषा जिसे हम लोग इंग्लिश बोलते हैं, तो इंग्लिश बच्चे को पढ़ाया जाता है। और अब जब बच्चा सीनियर सेकेंडरी में जा रहा होगा, सीनियर सेकेंडरी यानी कि इंटरमीडिएट यानी कि ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा में, तब उसको एक फॉरेन लैंग्वेज भी पढ़ाया जाएगा, जैसे जापानीज हो गया, चाइनीज हो गया, या फिर इसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शंस रहेंगे जो कि बच्चा अपनी रुचि के अनुसार चुन सकता है। यानी कि अब बच्चे को एक क्या सिखाया जाएगा, फॉरेन लैंग्वेज, ठीक है, क्या सिखाया जाएगा, फॉरेन लैंग्वेज बच्चे को और एक सिखाया जाएगा। तो ये अब तीन लैंग्वेज कॉन्सेप्ट हमारे देश में लागू हो जाएगा। अभी के हिसाब से केवल हमारे यहाँ दो लैंग्वेज कॉन्सेप्ट लागू था, जिसमें एक बच्चे की मदर टंग और एक इंग्लिश बच्चे को पढ़ाया जाता था। लेकिन साथ ही साथ थ्री लैंग्वेज कॉन्सेप्ट के साथ ही साथ हमारे देश में शास्त्रीय जो भाषाएँ हैं, जो रीजनल भाषा है, कल्चरल जो लैंग्वेजेज होते हैं, उनको भी पढ़ाए जाने के संदर्भ में अनुमोदन किया गया है। लेकिन ये तीन लैंग्वेज में शामिल नहीं है, क्योंकि तीन लैंग्वेज में तो ये कंफर्म हो गया कि पहला जो होगा वो फर्स्ट लैंग्वेज होगा यानी मदर टंग होगा, दूसरा इंग्लिश होगा ही होगा और तीसरा फॉरेन लैंग्वेज होगा। तो इसमें शास्त्रीय भाषा का स्थान कहाँ बचा? तो इसलिए थ्री भाषा सूत्र हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि आ, जो शास्त्रीय भाषा है उसको एक अतिरिक्त विकल्प के तौर पर रखा गया कि अगर बच्चा इंटरेस्टेड है तो शास्त्रीय भाषा भी पढ़ाया जाए उसको। तो अनिवार्य भाषा के रूप में भी नहीं रखा गया है क्योंकि ये ऑप्शनल है कि बच्चे की रुचि के आधार पर है कि बच्चा अगर इंटरेस्ट ले रहा है तो एज ए टीचर आपको पढ़ाना होगा शास्त्रीय भाषा, ठीक है। तो देखिए द्वितीय भाषा के रूप में भी नहीं होगा क्योंकि सेकंड लैंग्वेज तो मैंने आपको बता दिया कि सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश होगा, फर्स्ट लैंग्वेज मदर टंग होगा और थर्ड लैंग्वेज फॉरेन लैंग्वेज होगा, ठीक है। तो द्वितीय भाषा भी नहीं है क्योंकि द्वितीय भाषा शास्त्रीय भाषा नहीं बल्कि इंग्लिश भाषा होगी। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर तीन, देखिए एक अतिरिक्त विकल्प ऑप्शन नंबर तीन यहां पर बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में विद्यार्थियों के दो दो समूह बनाती है और उन्हें 18 वाक्यों वाली एक कहानी देती है। उनमें से एक जोड़े के पास एक विषम संख्या वाले वाक्य एक तीन पाँच छपे हुए हैं और अन्य वाक्य खाली हैं, जबकि दूसरे जोड़े को सम संख्या वाले वाक्य जैसे कि वाक्य दो चार छः तथा विषम संख्या वाले वाक्य खाली हैं। विद्यार्थियों को जोड़े में एक दूसरे को वाक्यों को पढ़ करके सुनाना है और कहानी को पूरा कर लिखना है। इसमें श्रवण, वाचन, पठन और लेखन सम्मिलित है। इस कार्य को किस रूप में जाना जाता है? ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर ग्रुप में बच्चों को बांट दिया गया है और ग्रुप में क्या किया गया है कि 18 वाक्य हैं जो बच्चों को एक कहानी के तौर पर दिया गया। लेकिन ग्रुप में क्या होगा कि एक बच्चे को जो वाक्य मिलेगा मतलब कि अल्टरनेट दिया गया, जैसे कि एक जो ग्रुप है उसको क्या किया गया है कि एक, तीन और पाँच वाला उसके पेपर पर लिखा होगा और दूसरा जो ग्रुप है उसके पेपर पर दो, चार और छः नंबर वाला वाक्य लिखा होगा। अब प्रत्येक बच्चा जो क्या कर रहा है कि एक बच्चा पहले एक नंबर वाक्य वाला बोल रहा होगा और उसके बाद से वो लिख लिया, उसके बाद से दूसरा जो बालक होगा वो दो नंबर वाले वाक्य को पढ़ेगा और उसके बाद से लिखेगा। तो मतलब कि दो ग्रुप मान लीजिए अगर हैं तो पहला ग्रुप पहले वाक्य को बोलेगा और दूसरा ग्रुप दूसरे वाक्य को बोलेगा। इसी प्रकार से अल्टरनेट वाक्य लिखे गए हैं दोनों के पेपर में और दोनों अल्टरनेट पढ़ने के बाद से कहानी को पूरा करेंगे और उसके बाद से इसमें कहानी को पूरा लिखने की बात की जा रही है। तो ये क्या है? तो ये परस्पर श्रुतलेख है। परस्पर क्यों? क्योंकि एक पहला बच्चा बोल रहा है और उसके बाद से दूसरा ग्रुप बोल रहा है, फिर दूसरा पहला ग्रुप बोल रहा है, फिर तीसरा ग्रुप बोल रहा है। तो इसे हम लोग पारस्परिक बोलेंगे और सुन करके लिखना, कहानी सुन करके लिखा गया तो श्रुतलेख तो ये कंफर्म होगा ही। वैसे भी आप देख रहे होंगे चारों विकल्पों में श्रुतलेख है और यहाँ पर चूंकि परस्पर लिखने की बात हो रही है, एक ग्रुप पहले बोल रहा है उसके बाद दूसरा ग्रुप बोल रहा है और दोनों के बोलने के बाद से कहानी पूरी होगी। क्यों? क्योंकि वाक्य अल्टरनेट दिए गए थे, एक ग्रुप में अल्टरनेट है, दूसरे ग्रुप में भी अल्टरनेट है, ठीक है। तो यहां पर पारस्परिक श्रुतलेख इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा, विकल्प नंबर एक सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, सभी भाषाओं में डैश और डैश ध्वनियां एक क्रम में सुनियोजित होती हैं। देखिए ध्वनियों की बात की गई, ध्वनि क्या होते हैं? जो हमारे इंग्लिश में अल्फ़ाबेट्स होते हैं और जो हिंदी में वर्ण होते हैं उन्हीं को ध्वनि कहा जाता है। जैसे कि अगर हम लोग पढ़ें अ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह, तो ये सब क्या बोले जाएंगे? ये सभी स्वर के श्रेणी में आते हैं। और इसके बाद जब हम लोग क ख ग घ पढ़ना शुरू करते हैं तो वो सभी व्यंजन के श्रेणी में आते हैं। इसी प्रकार से अगर मैं अल्फ़ाबेट इंग्लिश की बात करूं तो ए ई आई ओ यू, ये क्या है? ये स्वर बोले जाते हैं। और इसी प्रकार से इसके अलावा जो 26 में से इसके अलावा जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो सभी व्यंजन बोले जाते हैं। तो यही पूछा जा रहा है कि सभी भाषाओं में क्या और क्या ध्वनियाँ एक क्रम में सुनियोजित होती हैं, तो व्यंजनिक और स्वरिक, व्यंजनिक यानी व्यंजन और स्वर ध्वनियाँ एक क्रम में सुनियोजित होती हैं। विकल्प नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, सभी बच्चे तीन साल से पहले ही अपनी भाषा के डैश तथा डैश से अच्छी तरह से परिचित हो जाते हैं। तो तीन साल से पहले ही बच्चे भाषा बोलना और समझना सीख जाते हैं, ठीक है। तो हमारा उत्तर क्या होगा चारों विकल्पों में से, चलिए इसे ढूंढते हैं। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि उपतंत्रों और ध्वनियों, ध्वनि यानी कि अल्फाबेट्स की बात की जा रही है, वर्णों की बात की जा रही है। तो हिंदी में जितने भी वर्ण हैं, जो बच्चा होता है तीन साल का सबसे परिचित नहीं होता है, केवल उन्हीं वर्णों से परिचित हो पाता है जिसका प्रयोग वो शब्दों को बोलने में कर रहा होता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए बच्चे को श्र अगर आप पूछे कि श्र से जुड़ा हुआ कोई शब्द बना बताएं तो बच्चा नहीं बता पाएगा, क्योंकि वो बचपन से अ से अनार, क से कबूतर, इस टाइप की चीज़ें पढ़ रहा होगा। तो सभी ध्वनियों से बच्चा परिचित नहीं होता है, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। लिपि की अगर बात करें, लिपि का मतलब ये होता है कि जैसे कि क हो गया, क बच्चा जान तो रहा है तीन साल से पहले ही कि क से कबूतर होता है, क्योंकि आजकल जो आजकल के जो बच्चे हैं, आजकल के परिप्रेक्ष्य में वो तीन साल में एक तरीके से प्लेवे में वो जाना शुरू कर देते हैं। तो तीन साल तक एक तरीके से घर में अपने माता पिता के माध्यम से वो अ आ ए बी सी डी पढ़ना सीख रहे हैं धीरे धीरे। आज के परिवेश की मैं बात कर रहा हूँ। तो वहां पर बच्चा जान तो रहा है कि क से कबूतर होता है, लेकिन क लिखाता कैसे है, ये लिपिबद्ध करना इसको इस प्रकार से, ये बच्चा नहीं जानता है। भले ए से एप्पल जानता है, लेकिन ए लिखा कैसे जाएगा ये नहीं जानता है। तो लिपि जहां जहां है वो निगेटिव हो जाएगा। क्यों निगेटिव होगा? क्योंकि लिपि का मतलब ये होता है कि उसका पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन, ये जो मैं क बोल रहा हूं या फिर ए बोल रहा हूं, ये पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन ही तो है। तो जितनी भी हिंदी या फिर अंग्रेजी में लिपि होंगी, या लिपि कहने का मतलब कि जितने भी वर्ण होंगे उन सभी को वो एक तरीके से समझ नहीं पाएगा, लिखा हुआ देख करके पढ़ नहीं पाएगा तीन साल से कम का बच्चा। इस वजह से लिपि जहां जाए वो तो बिल्कुल निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बच्चा ऑप्शन नंबर चार देखिए, मूल और उपतंत्र, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। यानी हमारा उत्तर क्या बनेगा, सभी बच्चे तीन साल से पहले ही अपनी भाषा के मूल तथा उपतंत्रों से अच्छी तरीके से परिचित हो जाते हैं। विकल्प नंबर चार बिल्कुल सटीक जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, हिंदी हमारी डैश है। तो हिंदी को भारतीय संविधान के अनुसार राजभाषा का दर्जा दिया गया। विकल्प नंबर तीन इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, पहली कक्षा की अनीता चित्रात्मक किताबों के चित्रों को गौर से देखती है और अपने दोस्तों से उसके बारे में बातचीत करती है। अनीता के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है वो हमसे पूछा गया। देखिए, प्राइमरी या फिर UPPER PRIMARY में कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि दीवारों पर विभिन्न प्रकार के कार्टून्स बने होते हैं, विभिन्न प्रकार के चित्र बने होते हैं और उनके किताबों में भी बहुत ज़्यादा चित्र दिए गए रहते हैं प्राइमरी और UPPER PRIMARY में। क्यों? क्योंकि बच्चे चित्रों के माध्यम से चीज़ों को समझ रहे होते हैं, बेहतर तरीके से समझ पाते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न हमसे ये बोला गया कि उसके किताब में चित्रों का प्रयोग किया गया और उस चित्रों को गौर से देख करके अपने दोस्तों से इसके बारे में बातचीत करती है। तो किसी भी चीज़ के बारे में जब बच्चा समझ जाएगा, जब उसका अर्थ ग्रहण करेगा, तभी तो बातचीत कर पाएगा। यानी कि जो किताब का चित्र था वो बच्चा उसका अर्थ समझ पा रही है, तभी वो अपने दोस्तों से इसके बारे में बातचीत कर रही होगी। तो ऑप्शन नंबर टू में इसका बात किया गया, देखिए अर्थ के साथ पढ़ रही है, यानी चित्रों को भी वो अर्थ के साथ पढ़ रही है, चित्रों को देख करके वो समझ पा रही है कि हाँ ये कहानी कहने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि मान लीजिए अगर बच्चे ने ये देखा कि एक पेड़ था, अंगूर का पेड़ था जिसमें अंगूर इस प्रकार से फड़ा हुआ है और नीचे कोई लोमड़ी ऊपर मुंह करके बैठी हुई है, तो वो समझ सकती है कि हाँ अंगूर खाने की कोशिश की जा रही है। यही चित्र के माध्यम से कम्युनिकेट करने की कोशिश की जाती है बच्चों को किताबों में चित्रों के माध्यम से, और इन चित्रों को देख करके बच्ची समझ पा रही है, इसका अर्थ समझ पा रही है और इसी वजह से वो अपने दोस्तों से इसके बारे में बातचीत कर रही है। तो ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, परीक्षण का अर्थ है ज्ञान, क्षमता व डैश का किसी भी विधि से मापन। ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको लग रहा होगा कि आसान है, लेकिन आपको थोड़ा सा देर बाद समझ में आएगा कि कितना डीपली ये प्रश्न पूछा गया है। देखिए परीक्षण क्या बोला जा रहा है, परीक्षण का अर्थ क्या है, ज्ञान, क्षमता और किसी भी विधि से मापन। तो देखिए आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर अक्षमता उत्तर हो सकता है क्या, क्योंकि क्षमता है था, लेकिन अक्षमता यहाँ पर उत्तर नहीं हो सका। क्यों? क्योंकि अगर आप किसी बच्चे की क्षमता के बारे में जान रहे हैं, किसी बच्चे की क्षमता के बारे में जान गए तो उसकी अक्षमता के बारे में भी जान जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए एक कक्षा में पचास बच्चे हैं और उस एक पेपर कराया गया, टेस्ट लिया गया जिसमें तीस नंबर पासिंग था सौ में से। अब मान लीजिए कोई बच्चा पचास नंबर पाया, तो अब ये सक्षम है यानी पास हो गया, वो क्षमता क्षमतावान है, तो आप ये तो डिसाइड कर ही पा रहे हैं ना कि वो क्षमतावान की कैटेगरी में नहीं है, अक्षमता की कैटेगरी में नहीं है, यानी कि वो क्षमतावान की कैटेगरी में था। और अगर कोई बच्चा मान लीजिए कि बीस नंबर पाया, तो आप जान रहे हैं कि उसकी क्षमता कितनी है, यानी वो अक्षम है, सक्षम नहीं था तीस नंबर पाने के संदर्भ में, यानी कि क्षमता आ जाने से बच्चे के अक्षमता के बारे में भी हम लोग जानकारी निकाल सकते हैं। इस वजह से अब अक्षमता हमारा नहीं आएगा। उम्मीद करता हूं आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी और थोड़ा सा आप अंत में जब जाएंगे तो और ज़्यादा हिंट आपको मिलेगा। देखिए व्याकरण और साहित्य जो होता है वो बहुत एक तरीके से नॉमिनल सा पार्ट हो गया इस वजह से, क्योंकि जो बच्चे का प्रदर्शन होगा वो पहले से व्याकरण और साहित्य को इंक्लूड किया हुआ है अपने में, तो प्रदर्शन जो है वो ब्रॉड सेंस में, और ये दोनों जो थे वो थोड़ा संकुचित थे, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए प्रदर्शन। प्रदर्शन बिल्कुल सटीक जवाब होगा। प्रदर्शन का मतलब क्या होता है, कि अपने आप को रिप्रेजेंट करना, चाहे वो परीक्षा के माध्यम से हो या फिर किसी अन्य माध्यम से हो। देखिए यहाँ पर एक वर्ड यूज किया गया था, हमें परीक्षण करना है। परीक्षण में व्यक्तित्व परीक्षण भी होता है, लेकिन व्यक्तित्व जो होता है वो क्या होता है, वो गुणात्मक हमारे गुण है। अब मैं किसी चीज़ को लेकर के अपने व्यवहार को परिदर्शित कर रहा हूं तो मेरा जो व्यवहार है वही मेरा पर्सनालिटी होगा, ठीक है। तो अब जो मैं व्यवहार को प्रदर्शित कर रहा हूं तो उसे गुणात्मक तौर पर आ, मापन किया जाएगा। यहां पर देखिए मापन का सेंस आया था, गुणात्मक तौर पर मापा जाएगा। अब ये नहीं कहा जाएगा कि मेरा व्यवहार जो है वो पाँच किलो का है। पाँच किलो जब मैं कह रहा हूं तो इसको हम लोग तौल सकते हैं, किसी मानक से तुलना कर सकते हैं, लेकिन जो व्यवहार होता है उसे हम लोग गुणात्मक तौर पर देखते हैं, जिसे किसी इकाई में नहीं नापा जा सकता। इसलिए यहां पर प्रदर्शन सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर होगा। दोस्तों CTET UPPER PRIMARY के हिंदी पेडागॉजी के प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप CTET UPPER PRIMARY और प्राइमरी के सभी सब्जेक्ट्स के सभी पेडागॉजी के कंप्लीट पेडागॉजी के साथ साथ सभी सब्जेक्ट्स के CTET PREVIOUS YEAR PRIMARY और UPPER PRIMARY सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।